Hey guys, welcome to my channel. आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए एपिसोड में। दोस्तों, ऐसा लगता है कि ईद पे एक महा क्लैश हो सकता है। संजय लीला भंसाली की फिल्म लव एंड वॉर, दूसरे तरफ शाहरुख खान की किंग। दोस्तों, आज किंग को लेके मीडिया में खबरें आई, बाकायदा ये खबर निकलवाया गया रेड चिलीज़ के तरफ से। अभी रेड चिलीज़ ने कोई ऑफिशियल नहीं किया है कि हम इस फिल्म को कब रिलीज़ करेंगे, लेकिन इंडस्ट्री में सबको पता है क्योंकि रेड चिलीज़ ने आज जो न्यूज़ बाहर निकलवाया है ये दोस्तों 100% सही है। रेड चिलीज़ यानी शाहरुख खान की पूरी टीम, शाहरुख खान, सिद्धार्थ आनंद, किंग की पूरी टीम देख रही है 2026 का ईद, 2026 के ईद पे, क्योंकि सलमान खान 2026 के ईद पे नहीं आ रहे। 25 के ईद पे सलमान खान आएंगे, 2026 के ईद पे सलमान खान नहीं आएंगे, तो 26 का जो ईद है वो खाली है। तो अगर सलमान भाई नहीं आ रहे हैं तो उनके दूसरे भाई शाहरुख खान आ जाएंगे। ऐसा ही होता है, जब जब सलमान नहीं आते हैं तो शाहरुख खान आए थे। चेन्नई एक्सप्रेस के टाइम भी, भी ऐसा हुआ था, सलमान खान नहीं आए थे तो शाहरुख खान ने अपनी फिल्म रिलीज़ किया था। तो ईद पे दोस्तों आज अपडेट आया बाकायदा मीडिया में कि किंग रिलीज़ होगी, और जैसे ही दोस्तों ये अपडेट आया, ऑफिशियल नहीं आया लेकिन आप इसे ऑफिशियल मान, मान सकते हैं। जैसे ही ये अपडेट आया है कि किंग ईद 2026 में आएगी, संजय लीला भंसाली ने भी एक बड़ा अनाउंसमेंट कर दिया। और संजय लीला भंसाली ने ये साइट से खबरें नहीं दी, इसको दे दे, इससे लीक करा दे, उसको दे के उससे लीक करा दें, अलग-अलग पोर्टल्स को दे के लीक करा दें, ऐसा नहीं किया। संजय लीला भंसाली ने बाकायदा ऑफिशियल अनाउंसमेंट किया कि भैया हम भी अब 2026 के ईद पे आ रहे हैं। अब कौन सी फिल्म है दोस्तों? Love and war. आप सभी को पता है, रणबीर कपूर, आलिया भट्ट, विक्की कौशल और संजय लीला भंसाली एक बहुत बड़ा डायरेक्टर है, आप सभी को पता है, और बहुत बड़ी फिल्म बना रहे हैं संजय लीला भंसाली, जिसका बजट भी मतलब भारी भरकम बजट होगा। संजय लीला भंसाली ने पहले अनाउंस किया था 2025 का क्रिसमस, और आज दोस्तों उन्होंने डेट को चेंज कर दिया और कह, कह दिया कि भैया हम 2026 के ईद पे आ रहे हैं। तो देखते हैं ये दोनों क्लैश करता है या नहीं करता है। अगर हम शाहरुख खान के फैंस की तरफ से देखें, सोचें, तो क्लैश से शाहरुख खान की फिल्म को फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि शाहरुख खान ने अपने 60 साल की उम्र में दोस्तों सब कुछ पा लिया है। अब शाहरुख खान को अपने मेरिट पे फिल्म ब्लॉकबस्टर देना है, कंटेंट पे देना है। क्लैश हो रही है, क्या हो रहा है, उससे फ़र्क नहीं है। क्लैश से वीकेंड तक आपको लॉस होता है, लेकिन अगर आपकी फिल्म अच्छी होती है तो लाइफ टाइम में वो ऑडियंस आती है, ये होता है दोस्तों। लेकिन यहाँ एक बड़ा क्लैश है, लेकिन अच्छी बात ये होगी कि किंग एक एक्शन फिल्म है, डंकी एक्शन नहीं थी, यहाँ एक्शन फिल्म है किंग, लेकिन कंटेंट अच्छा होना चाहिए। अब किंग के साथ नेगेटिव पॉइंट क्या है? सुहाना खान है दोस्तों, सुहाना खान है, और उसके बाद अभिषेक बच्चन ऐड हो गए। मैं ये फैंस के हिसाब से सोच रहा हूँ।
कि सुहाना खान तो पहले थी ही, अब अभिषेक बच्चन आ गए। तो ये दोनों नाम के वजह से ना फैंस कह, कहते हैं ना कि इस फिल्म के लिए ज़्यादा एक्साइटमेंट नहीं दिखा पा रहे, फिल्म का हाइप पता नहीं क्यों नहीं बढ़ पा रही है। हालांकि मुझे पता है कि किंग बहुत बड़ी फिल्म है, जनवरी से लेकर सितंबर तक शूटिंग होगी दोस्तों, आप देख लें, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, मतलब इतना लंबा दोस्तों शूटिंग चलेगा। तो ये फिल्म छोटी तो हो नहीं सकती है। फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा है, फिल्म एक्शन है और सिद्धार्थ आनंद और हॉलीवुड की टीम पूरा आके दोस्तों एक्शन दे रही है। अनिरुद्ध का बीजीएम है, लेकिन फिर भी सुहाना खान की वजह से फिल्म का हाइप नहीं, नहीं बढ़ पा रहा है, ऐसा मुझे लगता है। और बहुत सारे फैंस भी ऐसा समझ रहे होंगे कि सुहाना खान का कोई छोटा रोल नहीं है, पाँच मिनट का, दस मिनट का। सुहाना खान का एक पैरेलल लीड है दोस्तों, पूरी फिल्म में आपको नज़र आएंगे सुहाना खान। तो सुहाना खान को पब्लिक स्क्रीन्स पे अगर देख लेती है तब तो भाई ये फिल्म निकल जाएगी। सुहाना खान डायलॉग डिलीवरी कैसे कैसे करती हैं उस पर डिपेंड है। मुझे तो लगता है कि सुहाना खान के वजह से ही ये फिल्म डिले थोड़ा हुई है, इतना लंबा चला गया है फिल्म, मतलब पच्चीस में कहीं आ जाना चाहिए था इस फिल्म को। ये दो हज़ार छब्बीस में क्यों गई फिल्म, मतलब पच्चीस में अगर रिलीज़ हो जाती फिर छब्बीस में पठान टू आती, अब पठान टू सत्ताईस में आएगी, वक्त निकल रहा है और फैंस भी सोच रहे हैं कि भाई आप क्यों इतना वक्त ले रहे हैं, तीन साल ढाई साल एक फ़िल्म पे, आपको आपको कम से कम हर साल एक फ़िल्म करना चाहिए, क्योंकि अभी आप चालीस साल की उम्र के नहीं हैं कि चलो भाई एक एक, एक फ़िल्म करो, दो साल में एक फ़िल्म करो। अभी आपको दस बारह ब्लॉकबस्टर देना है, एक लेगेसी बना के जाना है, लेकिन वो क्या हो पाएगी ये तो आने वाले वक्त पता चलेगा। क्लैश, और देखते हैं कि क्लैश होता है या नहीं होता है। आप बताएं कमेंट करके कि अगर दोनों के बीच क्लैश होगी तो किसकी जीत होगी। मुझे मुझे लगता है कि कंटेंट की जीत होगी, जिसका कंटेंट ज़बरदस्त होगा वो लाइफ टाइम अच्छा बिजनेस करेगी इंडिया या फिर वर्ल्ड वाइड। आप कमेंट करके बता सकते हैं। और हमारे साथ बने रहें दोस्तों, ऐसी अपडेट के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Take care.